अभी अभी जो SCTEVT के जो स्टूडेंट्स हैं डिप्लोमा सिख समेस्टर जो कि ओनलाइन एक्जाम देना चाते हैं उनके लिए एक न्यू नौटिस आया है regarding that of online exam जो online exam होंगे उसमें ये कागया है कि कुछ बच्चे सिरफ और जितने वे student ने participate किया online exam के लिए उनमें सिरफ 197 student ऐसी हैं जिनोंने different exam center में exam देने का लिया है बाकी सब घर से ही exam देना चाह रहे हैं अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो इसे subscribe कर दीजिए ताकि आपको इस टाइब की latest information मिलती रहें तो request की है उन्होंने candidate को among these 197 student कि उन्हें भी घर से अपने android phone या फिर computer से exam देने की permission दी जाए और it is hereby informed that any approved candidate out of these 197 student who have opted for appearing exam from any exam center may appear from home uses computer, laptop, android, mobile phone set with stable internet connection उन्होंने ये भी approval दी है कि 197 student में जिन्होंने अप्रूव हैं और जिन्होंने ये निश्री किया है कि वो online center में जाके exam देंगे तो वो अगर चाहें तो वो भी घर से अपने laptop से, computer से या android, mobile phone से जहां पर अच्छा internet connection हो घर पर बैठ कही exam दे सकती है और the system shall allow them to appear from home और system जो है वो उन्हें घर से अपियर करने के लिए permission देता है without any permission to switch over the exam center option to home based on computer mobile option उन्हें ये switch करने के लिए option देने की ज़रूरत नहीं है अगर वो चाहती हैं तो उनको वो actually online exam कराना चाहते हैं और ये चाहरे हैं कि सब घर से ही दें जैसे पहले duties लगाए गई थी diploma में polytechnic की और क्योंकि ज़्यादातर बच्चों ने home ही opt किया है तो इसलिए वे चाहते हैं कि घर से ही सब के सब बच्चे exam दें और principal जो polytechnic की हैं उनसे भी request किये कि उन सब को phone किया जाए और ये कहा जाए कि वो अपने घर से exam दें तो ये notice है आज का 4th August का ये है आज की latest news I hope कि आपको अच्छे से समझ आया होगा अगर कोई भी problem हो तो comment section में लिखेगा मैं उसमें आपकी help करूँगी and thanks for watching